हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग साइंस के chapter seven weather climate and animal adaptation में जो पिछला टॉपिक था हमारा adaptation in tropical rain forest animal, उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे और आगे के एनिमल्स में जानेंगे कि वो क्या-क्या ऐसे फीचर अपने अंदर अडॉप्ट करते हैं, एडेप्टेशन का फीचर लेते करते हैं, जिससे वो क्या होते हैं Tropical Rainforest में सर्वाइव कर पाते हैं, वहाँ के एनवायरनमेंट पे रह पाते हैं। तो आइए जानते हैं सबसे पहले Elephant के बारे में। पिछले वीडियो में मैंने आपको डियर और लाइन टेल्ड मैक्यू के बारे में बताया था और इस वीडियो में हम लोग Elephant, Toucan और red eye three, red eye tree frog के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं Elephant में कौन-कौन से एडेप्टेशंस के, कौन-कौन से फीचर वो अडॉप्ट करता है जिससे वो एडेप्टेशन का प्रोसेस कर पाता है। तो सबसे पहले देखते हैं Elephant. Elephant क्या होता है? Elephant have a long trunk which serves as a nose. ठीक है, आप देखोगे कि जो हाथी होता है उसकी एक लंबी सी ट्रंक होती है, ट्रंक मतलब सूंड होती है जो उसके नाक का काम करती है। ठीक है, अच्छा ये जो सूंड होता है, ट्रंक होता है, Elephant इसकी मदद से क्या करता है, अपने खाने को उठा के खा सकता है, खाने में म-, मदद करता है ये सूंड उसका, पानी को पीने में मदद करता है। ठीक है, और and put them into their mouth, और ये जो सूंड होता है ये Elephant को भोजन और पानी को उठाने में और उसको मुंह तक लाने में मदद करता है। ये तो पहला ये, अ, जो इसने, अ, हाथी ने अपने अंदर जो ये अडॉप्ट किया है, एक सूंड को विकसित किया है जिससे ये ये सब काम कर पाता है। ठीक है, दूसरा उसके अंदर क्या फीचर होता है, their incisors are modify, into tusk. अब आपको पता है हमारे जो आगे के दांत होते हैं उसको हम इंसीजर कहते हैं, कृंतक कहते हैं। ठीक है, लेकिन हाथी में ये जो इंसीजर होते हैं वो मॉडिफाई होकर के टस्क में बदल जाते हैं, यानी हाथी दांत में बदल जाते हैं। आपने देखा होगा हाथी के दो बड़े-बड़े दांत दिखते हैं सूंड के बगल में, तो हमारे, अ, हमारे में वो इंसीजर होते हैं, लेकिन हाथी में वो मॉडिफाई होकर टस्क में बदल जाते हैं। ठीक है, अब ये जो टस्क होता है वो, अ, अ, जो आपका हाथी है, Elephant है, उसको, अ, जो पेड़ों की छाल होती है, बार्क होती है, उसको फाड़ने में और उसको खाने में मदद करता है। कौन? यही, अ, टस्क। ठीक है, इसके अलावा टस्क जो है वो उसकी प्रोटेक्शन में भी म-, मदद करता है। हाथी को, हाथी को कोई परेशान करे तो हाथी क्या करता है, अपने इन्हीं दांतों से उसको मारने की कोशिश करता है, यानी अपने बाप को बचाने की कोशिश करता है। तो समझ में आया ना कि इसने अपने अंदर हाथी दांत भी विकसित किया। तीसरा है, आप देखोगे हाथी के बड़े-बड़े कान होते हैं, they have a large ears which help them to hear efficiently, जिससे वो किसी भी चीज़ को बहुत अच्छे से सुन पाता है और साथ में ये जो हाथी हाँ हाथी के हाँ, कान होते हैं इतने बड़े बड़े होते हैं कि ये पंखे का भी काम करते हैं और ये अपने कानों को हिला के अपने शरीर को ठंडा भी रखता है। ठीक है, तो इस तरह से हमने तीन फीचर्स जाने जो हाथी अपने अंदर डेवलप करता है। अब चौथा फीचर क्या है, अगर आप देखना तो हाथी के जो टांग होती है, फीट होती है, वो चौड़े होते हैं और बहुत मजबूत होते हैं। ठीक है, which not only give support to the their bulky body, bulky का मतलब भारी, ये जो बड़े बड़े टांग होते हैं, मजबूत टांगें होती हैं हाथी की, ये ना केवल इसके भारी शरीर को संभालने में मदद करती हैं बल्कि इसको तेज़ दौड़ने में भी मदद करती हैं। ठीक है, इसके अलावा हाथी जो है अपनी टांगों की मदद से पानी में स्विम भी कर पाता है। तो ये जो चार फीचर वो अपने अंदर डेवलप करता है Elephant, जिससे वो Tropical Rainforest में सर्वाइव कर पाता है। आइए अब हम जानते हैं दूसरे एनिमल Toucan के बारे में, जो एक अमे-, अमेरिकी पक्षी है। ठीक है, और जानते हैं कि वो अपने अंदर ऐसे कौन-कौन से फीचर वो डेवलप करता है कि वो Tropical Rainforest में सर्वाइव कर पाता है। तो पहला है कि जो Toucan है, बर्ड है, वो पत-, पेड़ों की अपर लेयर पे रहता है। कहाँ रहता है? अपर लेयर पे। ठीक है, और आप देखोगे जो Toucan है उसकी जो चोंच होती है, बीक होती है, वो बहुत ही शार्प, तेज होती है और मजबूत होती है। ठीक है, अच्छा, जो Toucan का दूसरा फीचर वो डेवलप करता है, दे फीड ऑन फ्रूट्स। जो Toucan होता है वो फलों को खाता है और कमज़ोर जो ब्रांचेस होती हैं उनमें लटका रहता है। ठीक है, आप देखोगे जो दूसरे एनिमल्स होते हैं वो, अ, इन ब्रांचेस पे नहीं लटक पाते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वीक होते हैं और, अ, और जो एनिमल का या बर्ड का जो, अ, वेट होता है ये, अ, वीक ब्रांचेस, अ, अ, संभाल नहीं पाते हैं। ठीक है, तो जो Toucan पक्षी है उस, वो अपने अंदर स्ट्रांग और शार्प बीक डेवलप करता है और साथ में वो, अ, जो है वो कमज़ोर, अ, अ, आपके ब्रांचेस पे स-, लटका, लटकता है, जो जिस पे कोई और एनिमल नहीं लटक पाता है। ठीक है, इसके अलावा वो फलों को खा करके अपना जीवन यापन करता है। ठीक है, तो इस तरह से हमारे दोनों एनिमल्स के हमने फीचर्स जाने और, अ, उनके अडेप्टेशन की क्वालिटीज़ जानी। अब आइए जानते हैं हमारा जो तीसरा एनिमल है Red-eye Tree Frog, उसके बारे में जानते हैं। हमारा जो अगला एनिमल है Red-eye Tree Frog, उसके क्या क्या फीचर है। पहला फीचर है they are adapted to climb tree with the help of sticky pads on their feet. जो Red-eye Tree Frog होता है उसके पैरों में एक चिपकने वाला, उसके जो पैर होते हैं ना, उस पर एक चिपकने वाला पैड पाया जाता है, जिसकी मदद से वो क्या होते हैं, वो किसी भी पेड़ पर चढ़ पाते हैं, अडॉप्ट कर पाते हैं। यानी आप सोचिए, मेढक अभी तक आपने पानी में देखा था, एनिमल में देखा था, अब आपने एक मेढक पेड़ पर चढ़ने वाला मेढक भी देख लिया। ठीक है, अब वो कौन सा मेढक है? Red-eye Tree Frog. दूसरा जो इसका फीचर है वो क्या है, दिया ग्रीन कलर, इसका जो रंग होता है वो हरे रंग का होता है, जिसके कारण ये पेड़ों की पत्तियों में आसानी से छुप जाता है और वो अपने शिकार यानी कीड़ों का इंतज़ार करता रहता है। तो ये भी एक उसने अपने अंदर अडॉप्ट किया ताकि अपने भोजन कर सके, इसके लिए उसका कलर ग्रीन होता है, ताकि पत्तियों में आड़ में छुप के वो अपने शिकार कर सके।
तीसरा इसका क्या फीचर होता है बच्चों, जो ये अडॉप्ट करता है, they use their red bull bulging eyes to scare the predator. ठीक है, इसकी जो आँखें होती है ना वो रेड कलर की होती हैं, जिसके कारण ये अपने शिकारियों को आकर्षित करता है, स्केयरिंग करता है। ठीक है, तो इस तरह से बच्चों हम लोगों ने ये तीनों एनिमल के माध्यम से जाना कि कैसे एनिमल जो है वो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरियाज़ में अपने आप को सर्वाइव करने के लिए कौन-कौन से फीचर डेवलप करते हैं। इस तरह से ये चैप्टर आज समाप्त होता है। ठीक है, और नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे। बहुत-बहुत धन्यवाद।